हाय गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? सो गाइस, हमारे पास एक रिक्वेस्ट आई है हमारे एक सब्सक्राइबर की जिनका नाम है दीपक जी। सो, वो कह रहे थे, उनके पास एक मेरे पास मेल आया, तो मेल पे वो कह रहे हैं कि आप मई 2020 के लिए यानी कि नेक्स्ट मंथ के लिए कुछ ऐसे तीन Stocks बताइए जो technical चार्ट्स में अच्छे लग रहे हो या बाय के लिए बहुत अच्छे हो। और गाइस, अगर आप हमें technical चार्ट्स अगर आप समझाते हैं अपने यूट्यूब के थ्रू, तो आप हमें ये भी बताइएगा कि उस पर ऐसा क्या पैटर्न्स बन रहे हैं जिससे हमारी स्टडी भी हो और साइड बाय साइड हम उसमें इन्वेस्ट भी कर सके मंथली बेसिस के अंदर। सो गाइस, उसी हिसाब से मैं आप लोगों के लिए वीडियो प्रेजेंट कर रहा हूँ। हम इस महीने के अंदर पर्टिकुलर तीन Stocks के बारे में अभी बात कर रहे हैं जो आप मंथ के स्टार्टिंग में बाय कर सकते हो या फिर आप थोड़े इस लेवल के ऊपर या थोड़ी डिप मिलती है तो भी आप बाय कर सकते हो। और आप हम मिनिमम जो टारगेट लेकर चलेंगे गाइस, परसेंटेज वाइज मिनिमम पाँच परसेंट का टारगेट लेकर चलेंगे कि पाँच परसेंट टारगेट हमें एक महीने के अंदर मिल जाए पर्टिकुलर एक स्टॉक के अंदर से। अब ऊपर जितना मिल रहा हो वो और हमारे लिए अच्छी बात है, या पाँच परसेंट के आसपास जितना हमें मिल जाए। सो गाइस, उसी के साथ मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करता और आप लोगों के लिए प्रेजेंट करता हूँ वो पर्टिकुलर तीन Stocks, जिसमें हम सबसे पहले बात करेंगे एक अपने स्टॉक के बारे में जिसका नाम है गेल। सो गाइस, ये गेल का मैंने चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये मैंने अर्ली चार्ट ओपन करके रखा हुआ है जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तीन स्टॉक हैं guys, GAIL, Bharat Forge and Bharti Airtel. So ये तीन Stocks मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको परसेंटेज भी दिख रहा होगा, यानी कि जब थर्सडे को क्लोजिंग हुई है, अब जो अप्रैल की सीरीज की एक्सपायरी हुई है, तो गेल साढ़े सात परसेंट भागा हुआ है, भारत फोर्ज दस परसेंट भागा हुआ है और भारती एयरटेल भी चार परसेंट तक भाग चुका है। सो गाइस, इसके बाद भी अगर हम बाय करें, हाँ हम बाय कर सकते हैं और थोड़ी डिप मिलती है तो भी हम बाय अपनी पोजीशन में बना सकते हैं। सो मैं किस बेसिस पर आप लोगों को बाय की पोजीशन दे रहा हूँ, सो गाइस उस चार्ट की तरफ हम बढ़ते हैं। सो आप देख सकते हैं कि मैं आप लोगों के लिए सबसे पहले लाइन ड्रॉ करता हूँ। अब ये देख सकते हैं, ये मैंने आप लोगों के लिए एक लाइन ड्रॉ कर रखी है जो कि यहाँ पर हमें एक रेजिस्टेंस फेस करता है, यहाँ पर हमने मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस करे, यहाँ पर जब रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक करा एग्जैक्ट, तो उसने डिप दी और तब इसे सपोर्ट मान के ये उछल गया है। सो, ये हमने देख रहे हैं कि जो एक ट्रेंड लाइन थी, इस ट्रेंड लाइन का इसने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद नीचे आता है, ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेता है और हम देखते हैं एग्जैक्ट फिर वहां से एक मोमेंटम आती है। अब गाइस इसमें पर्टिकुलर में एक पैटर्न और डेवलप हो रहा है जिसके बारे में हम स्टडी करते हैं, तो उसके लिए आप वेट करिए। उस पैटर्न का नाम है गाइस, आपको मैं बता देता हूँ, पर उस पैटर्न का नाम है कप एंड हैंडल पैटर्न। आप देख सकते हैं, आपको जब मैं कप एंड हैंडल पैटर्न बनाऊंगा तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि वो किस तरीके का पैटर्न है। जी गाइस, ये देख सकते हैं। सो ये मैंने कप बना दिया। मैं अगर इसका हैंडल बनाता हूँ तो ये पर्टिकुलर एक इसका हैंडल बनता हुआ आ रहा है, ये देखिए। तो गाइस ये एक तरीके का कप एंड हैंडल पैटर्न होता है और हमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से इसकी जो मूवमेंट आएगी वो अप साइड की तरफ आ सकती है। अब आप देख सकते हैं कि ये एक कप टाइप का पैटर्न है और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसका एक हैंडल है। अब हमने देखा हैंडल का यहाँ पर इस लेवल पे हमने देखा कि एक ब्रेकआउट आया। ब्रेकआउट आने के बाद हम देखते हैं दोबारा नीचे टेस्ट करता है और अब ऊपर जा रहा है और हमने इस लेवल पे बाय करना था जो कि अराउंड इसकी क्लोजिंग ही है, जो कि 93 से 95 के आसपास आती है। तो हम ये दो रुपए के अंदर 93 से 95 रुपीस के अंदर आप इस पे अपनी एक बाय पोजीशन बना सकते हैं, या फिर अगर ये दोबारा डिप देती है जो कि अराउंड इसका होगा लेवल 91, तो देखिए गाइज आपको चार रुपए की रेंज मिल चुकी है। अगर मैं यहाँ पर रेंज लिखता हूँ तो आपको रेंज बाय की कब करनी है, 91 से लेके 95 तक। यहाँ पर आप अपनी गेल को बाय करके चल सकते हैं। अब हम अगर बात करते हैं स्टॉप लॉस और उसके बारे में, तो गाइस उससे पहले मैं आपको एक इसके टारगेट के बारे में बता देता हूँ कि इसके हम टारगेट्स कैसे फाइंड करते हैं। तो देखिए मैं आपको ना यहाँ पर एक प्लेन अपने शीट पे आपको दोबारा बना के दिखाता हूँ कि किस तरीके से मैंने head and cup and handle pattern बनता है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, ये हमने कप बना दिया और ये फिर आप देख सकते हैं ये एक हैंडल बन गया। तो गाइस जब इस लेवल का, मैं डॉट को छोटा कर देता हूँ, देखिए गाइस जब इस लेवल का हम देखते हैं कि यहाँ से कैंडल ब्रेकआउट देती है, अब हम तो और ब्रेकआउट देने के बाद देखते हैं दोबारा नीचे टेस्ट करती है और दोबारा जब ऊपर जाती है और अपनी प्रीवियस कैंडल को ब्रेक कर देती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इस लेवल पे हम अपनी बाय पोजीशन बनाते हैं। अब इसका टारगेट कहाँ पर होगा, तो टारगेट गाइस फाइंड कैसे करते हैं, जो आप ये कप देख रहे हैं ना, जो ये कप का साइज है, ये जो आप साइज देख रहे हैं, ये इसका टारगेट होता है गाइस, ये इसका टारगेट होता है। जो इसकी लेंथ है ना, अब ये लेंथ देख रहे हैं, एग्जैक्ट लेंथ इसकी ये ऊपर तक बनती है, तो हम देखते हैं कि यहां तक इसका टारगेट होता है ये। और अगर हम इसके स्टॉप लॉस की बात करें तो जो हमने टारगेट फाइंड करा, हमने टारगेट फाइंड करा कप से, तो जो स्टॉप लॉस होता है वो स्टॉप लॉस होता है शोल्डर का, मतलब कप एंड हैंडल का, सॉरी, तो ये होता है इसका स्टॉप लॉस। आपको राइटिंग थोड़ी में प्रॉब्लम होगी, पर गाइस आप देख सकते हैं कि ये स्टॉप लॉस है, इतना पोर्शन आपका स्टॉप लॉस है और इतना पोर्शन आपका टारगेट होता है। तो उसी हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको हम जरा नीचे जाते हैं तो अब आप देख सकते हैं। तो मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं इसे ना थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ जी गाइस। तो अब अगर हम इसके टारगेट की फाइंड करते हैं तो गाइस मैं आप लोगों के लिए टारगेट फाइंड करता हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं।
एक सेकेंड, तो अगर मैं इसका टारगेट फाइंड करने की कोशिश करता हूँ अराउंड, तो इसका टारगेट अप्रॉक्स आता है। तो अगर टारगेट फाइंड करना है तो गाइस हमें सबसे पहले इसकी लेंथ जाननी है कि इसका लेंथ कितनी है जो कप की है। तो अगर मैं इस कप का हाई देखता हूँ तो हाई अराउंड आ रहा है नाइन्टी टू रुपीज़ का, और जो कप का लो है वो कप का लो आ रहा है अराउंड सिक्सटी फाइव रुपीज़ का, यानी कि ट्वेंटी एट थर्टी रुपीज़ हम मान के चल रहे हैं, twenty five to thirty rupees की अपसाइड है। तो गाइस नाइन्टी टू के ऊपर अगर हम थर्टी रुपीज़ भी लेकर चलते हैं तो यानी कि अराउंड वन ट्वेंटी आता है। तो वन ट्वेंटी तक की हम एक ये मूवमेंट देख सकते हैं जो कि अराउंड आ रहा है ये लेवल। अब आप देख सकते हैं गाइस यहाँ ये आपका स्टॉप लॉस है, आपको मैं दोबारा दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं इतना पोर्शन आपका स्टॉप लॉस है और ये जो पोर्शन है गाइस ये आपका टारगेट का काम कर रहा है, देख सकते हैं। तो आप खुद ही देख सकते हैं कि हमारा टारगेट कितना बड़ा है और हमारा स्टॉप लॉस कितना छोटा है। सो गाइस अगर हम इसके परसेंटेज वैल्यू में देखते हैं तो मैंने आपको मिनिमम कहा है कि हमें मिनिमम पाँच परसेंट तो चाहिए। तो अगर हम मैं इसका मिनिमम पाँच परसेंट ही लेकर चलता हूँ तो पहले अगर हम इस पैटर्न के थ्रू अगर टारगेट को फाइंड करते हैं तो इसका टारगेट आ रहा है आप देख सकते हैं तीस रुपये का, और आप परसेंट अगर देखें तो यानी कि तीस परसेंट का टारगेट हम मान के चल रहे हैं। स्टॉप लॉस आपको बारह परसेंट का मेंटेन करना है और टारगेट आपका तीस परसेंट का है, तो यानी कि वन इस टू थ्री का एक तरीके से हम रेशियो मान के चल सकते हैं। तो अगर मैं पाँच परसेंट भी फाइंड करता हूँ तो ये अप्रॉक्स आता है गाइज, ये देख सकते हैं। तो मतलब हम यहाँ पर 92 पे भी बाय नहीं करते, हम तो सीधा सोचते हैं हम 95 पे ही बाय करेंगे, ये लेवल पे बाय करते हैं। तो हमारा पाँच परसेंट आ रहा है अप्रॉक्स सौ रुपये। तो यानी कि अगर हमें पाँच रुपये मिल रहा है 95 से अगर पाँच सौ रुपये तक की रैली मिल रही है पाँच रुपये, तो गाइस सौ रुपये के नीचे का स्टॉक है तो आप ज़्यादा क्वांटिटीज बाय करके भी अगर आपको पाँच परसेंट इसमें मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है। सो गाइज आप देख सकते हैं कि इसमें अब बहुत तेज़ी से ऊपर नहीं जाएगा, आपको वन वे रैली तो बिल्कुल भी नहीं मिलने वाली है। अब ये किस तरीके से रैली कर सकता है वो मैं आपको एक बार दोबारा बता देता हूँ। तो गाइस इसकी जो जनरली एक रैली हमें देखने को मिलती है वो गाइस एक इस तरीके से रैली होती है। अब आप देखिए यहाँ से ये ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर नीचे। तो हम देखेंगे ऐसे रैली करते करते हमें ये इस टारगेट तक पहुंचाएगा। तो अब हमें क्या करना है, अब देखिए गाइस यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये देख रहे हैं प्री, यहाँ पर हमें एक रेजिस्टेंस मिल सकता है। अगर मैं ऐसे लाइन जोड़ता हूँ तो यहाँ एक रेजिस्टेंस, मतलब यहाँ से ये सौ रुपये की मूवमेंट देगा तो वहां पर एक रेजिस्टेंस मिल सकता है, तो दोबारा नीचे आ सकता है। जब इसको तोड़े तो ये दोबारा अपनी इस रेजिस्टेंस की तरफ बढ़ सकता है, फिर अपने इस यहाँ तक बढ़ सकता है। सो गाइस बहुत सीधी मूवमेंट आपको रैली नहीं मिलेगी, आपको 95 से ऐसे ऐसे करके रैली मिलेगी। सो बहुत ध्यान से इसमें trade करिएगा और मुझे लगता है आप डेफिनेटली इस पर्टिकुलर स्टॉक पे पैसा कमा सकते हैं। सो ये थी मेरी इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर एनालिसिस। सो मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि आपको किस तरीके से क्या trade लेना है। एक सेकेंड गाइस वेट करिए।
हाँ तो अब मैं अगर आपको इसका डिफरेंस बताता हूँ तो यानी कि एक सेकेंड जो हमारा पैटर्न था, या गाइस मुझे एक सेकेंड दे मैं अपनी ये सारी ड्राइंग्स को रिमूव कर देता हूँ। तो अब हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि जो इसका टारगेट है गाइस जो टारगेट निकल के आ सकता है, वो टारगेट है अराउंड थर्टी रुपीज़ का। स्टॉप लॉस जो आपको मेंटेन करके चलना है, वो अराउंड आपको ट्वेल्व रुपीज़ का मेंटेन करके चलना है। और अगर हम आपको रेंज देते हैं सो गाइज़ रेंज जो निकल के आ रही है वो 91 से 95 रुपीज़ के बीच में आपको मिल रही है। गाइज़ मार्केट बहुत ऊपर जा चुकी है, एक निफ्टी की भी डेडिकेटेड वीडियो मैं अभी आप लोगों के लिए अपलोड कर दूँगा इस वीक डेज़ के अंदर। सो, आप उसको भी एक निफ्टी के थ्रू आप इसको भी स्ट्रैटेजाइज कर सकते हैं। सो गाइज़ आप देख सकते हैं ये रेंज है, इस रेंज के अंदर आपको बाय करना है और आप इस हिसाब से फिर अपनी पोजीशन बना सकते हैं। सो गाइज़ इसी के साथ अब मैं आपको नेक्स्ट स्टॉक के बारे में इंक्वायरी देता हूँ। तो नेक्स्ट स्टॉक जो है वो पर्टिकुलरली भारत फोर्ज है और भारत फोर्ज के अंदर जो पर्टिकुलर पैटर्न बन रहा है उस पैटर्न के बारे में हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में बहुत ज़्यादा बात कर चुके हैं और ये जो पैटर्न है बहुत रिलायबल पैटर्न होता है। गाइज ये पैटर्न का जो नाम है वो है head and shoulder pattern. Guys आप देख सकते हैं ये एक तरीके का हेड एंड शोल्डर पैटर्न होता है। सो गाइज आप देख सकते हैं ये हमारा एक लेफ्ट शोल्डर होता है, ये हमारा हेड होता है और ये हमारा राइट शोल्डर होता है। सो गाइज हम देखते हैं कि जब यहाँ से एक ब्रेकआउट आता है, जब यहाँ पर कैंडल ब्रेकआउट देती है, तो हम अप्रोक्सीमेटली मान के चलते हैं कि ग्रीन कैंडल यहाँ पर अपनी क्लोजिंग डेज के ऊपर, और जब हम वेट करते हैं नेक्स्ट कैंडल का, जब नेक्स्ट कैंडल इस पर्टिकुलर कैंडल के ऊपर जाती है और क्लोज होती है तो हम अपनी पोजीशन को यहाँ पर बनाते हैं। तो जो हमारा टारगेट होता है गाइज, वो हमारा पर्टिकुलर जो टारगेट होता है वो होता है अप्रॉक्स हेड का। हम लेकर चलते हैं कि जितना हेड है उतना ही हमारा टारगेट होता है और हम अपना जो स्टॉप लॉस मेंटेन करते हैं वो हमारा अपना शोल्डर तक का स्टॉप लॉस मेंटेन करते हैं। तो यानी कि इतना पोर्शन हमारा स्टॉप लॉस होता है और हमारा जो हेड का डिफरेंस होता है उतना हमारा टारगेट फाइंड हम करते हैं। अब आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग या फिर इसके ऊपर बाय कर सकते हो जो सेफ traders हैं। मैं सिर्फ सेफ traders की बाय कर रहा हूँ जो ज़्यादा रिस्क नहीं चाहते, क्योंकि गाइस होता यह है कि ब्रेकआउट देने के बाद होता है कि कभी कभार फेल भी हो जाता है और वहां से दोबारा हम नीचे की तरफ मूवमेंट देखते हैं। तो एक सेफ्टी के लिए हम मान के चलते हैं कि जब कोई पर्टिकुलर एक ट्रेंड लाइन है, कोई रेजिस्टेंस हम मान के चलते हैं, ये रेजिस्टेंस पे पर्टिकुलर स्टॉक नीचे आता है। अब जब ये ऊपर ब्रेक करता है तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये जो कैंडल है, ये कैंडल के ऊपर जब कोई कैंडल क्लोजिंग दे, यहाँ पर हम अपनी बाय पोजीशन बनाएंगे तो हमें एक सेफ मिल जाता है कि अब शायद नीचे नहीं जाएगा। और यहाँ पर हमारे जो टारगेट्स हैं वो हम अपने चार्ट पैटर्न्स के थ्रू या प्राइस एक्शन के थ्रू आइडेंटिफाई कर लेते हैं। सो, उसी सिमिलर पैटर्न के थ्रू हमारे को यहाँ पर मिल रहा है, तो वो मैं आपको बना के दिखा देता हूँ।
सो, आप देख सकते हैं ये पर्टिकुलर एक मैं हेड एंड शोल्डर आप लोगों के लिए बना के दिखा रहा हूँ। ये देख सकते हैं ये हमारा लेफ्ट शोल्डर है, ये हमारा हेड है एंड ये हमारा सेकंड शोल्डर है, देख सकते हैं जैसे कि आप। तो ये मैंने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना दिया है, एक से जी गाइस। सो ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न है और हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बाद अब हमें क्या आइडेंटिफाई करना है, अगर हम आइडेंटिफाई भी करते हैं तो गाइस आप देख सकते हैं पर्टिकुलरली, तो हमें सबसे पहले टारगेट फाइंड करना है। टारगेट फाइंड करेंगे तो अगर हम हेड देखते हैं तो हेड का हाई है अराउंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ अप्रॉक्स, और अगर हम लो देखते हैं तो लो आ रहा है अप्रॉक्स टू हंड्रेड फाइव रुपीज़, यानी कि सौ रुपये का हम मान के चल रहे हैं कि सौ रुपये तक का एक यहाँ पर टारगेट बनता है। स्टॉप लॉस फाइंड करते हैं तो गाइस स्टॉप लॉस अगर हम फाइंड करते हैं तो इसका हाई आ रहा है थ्री हंड्रेड एंड इसका जो लो है शोल्डर का वो टू फिफ्टी यानी कि फिफ्टी रुपीज़, यानी कि वन इस टू टू का रेशियो ये हमें दे सकता है। सो, अगर मैं इसके लिए यहाँ पर बनाता हूँ तो आप देख सकते हैं कुछ ये इस तरीके से आपको बनते हुए दिखेगा। ये हमारा एक तरीके से स्टॉप लॉस होगा और ये हमारा होगा टारगेट अप्रॉक्स दिस मच, देख सकते हैं। सो आप देख पा रहे हैं कि ये देखिए, मैं आप लोगों को और अच्छे से दिखाता हूँ। यहाँ पर आ गया, अब ये देखिए ये नीचे आ रहा है हल्के हल्के करके। यहाँ पर आप देख रहे थे ये कैंडल ने इसने अप मूव दिया, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर कैंडल ने अच्छी खासी अप मूव दी, अब ये नीचे आ रहा है। तो अब आपको क्या करना है, आपको करना है इस लेवल का ब्रेक होने का वेट, जो कि सेफ traders है, ठीक है। सेफ traders इस लेवल के ब्रेक होने का वेट करेंगे। मैं लेवल का अभी आपको बता देता हूँ कौन सा लेवल है, या फिर आप वेट करिए कि यहाँ से नीचे आ जाए इस लेवल पे, और इस लेवल पे आने के बाद जब ये दोबारा ऊपर बढ़ने की कोशिश करता है और जब नेक्स्ट कैंडल इसके ऊपर बढ़ती है तब आप अपनी एक बाय पोजीशन बना लेंगे। गाइस मैं इसका ना और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ आप लोगों को जूम करके, तो उसके लिए ना मैं पहले सब हटा देता हूँ और फिर उसके बाद मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखिए, हाँ, ये देखिए मैंने ये बना दिया। तो अब मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। ये देखिए यहाँ पर इसने लेवल का एक ब्रेकडाउन ब्रेकआउट दिया है, ये लेवल है ब्रेकआउट का, ठीक है। आपको अच्छे से समझाता हूँ। यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दिया है जो कि अराउंड लेवल निकल के आ रहा है टू नाइन्टी फाइव का, ठीक है। टू नाइन्टी फाइव पे यहाँ पर ब्रेकआउट दिया है। मैंने आपको क्या कहा है, जब कोई लाइन का ब्रेकआउट देती है यहाँ पे ये कैंडल ने एक ब्रेकआउट दे दिया, ठीक है। यहाँ हम देख रहे हैं बहुत टाइम से काम कर रही है, यहाँ पर ब्रेकआउट दे दिया। दोबारा समझ लीजिए गाइस, तभी बहुत लोग फंसते हैं ब्रेकआउट में, ब्रेकडाउन पे सोचते हैं कि ब्रेकआउट आ गया, वो बाय पोजीशन बनाते हैं और वो दोबारा नीचे आ जाता है लाइन के। तो यही होता है, आपको समझना होता है कि किस तरीके के कैंडल स्टिक और प्राइस एक्शन को समझना है। तो इस वीडियो पे स्टॉक के साथ मैं आप लोगों को समझा भी रहा हूँ। ये कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, दो तरीके से आप trade ले सकते हैं। आपको वेट करना है कि जब अगली कैंडल बने वो इसके ऊपर बने, क्लोज हो, बॉडी की बात कर रहा हूं मैं गाइस, बॉडी इसके ऊपर क्लोज हो तो आप यहाँ पर अपनी बाय पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। दूसरा बंदा क्या कर सकता है, दूसरे टाइप के जो traders हैं वो क्या कर सकते हैं कि ये काम कर रहा है, यहाँ पर इसने एक ब्रेकआउट दे दिया, अब ये दोबारा जब नीचे आता है, जैसे ये आप देख रहे हैं नीचे आ रही है, और यहाँ पर हम देखते हैं कि दोबारा ये कैंडल बनाता है और इसके ऊपर ये दोबारा कैंडल निकलती है, तो यहाँ पर आप अपनी दोबारा बाय पोजीशन बना सकते हैं। यानी कि आपको इसके ब्रेकआउट होने का वेट नहीं करना, आप कुछ इससे नीचे यानी कि आप मिड पॉइंट पे बाय बना पाएंगे यहाँ पे, जो कि अराउंड 300 का अप्रॉक्स लेवल निकल के आएगा। सो, अब आपको क्या करना है, आप या फिर इस लेवल के ब्रेक होने का वेट करिए, इस लेवल के ब्रेक होने का, या फिर इसे नीचे आने दीजिए, और जब यहाँ पर जो कैंडल बनेगी और इसके अलावा जो ये वाली कैंडल बनेगी और इसे ब्रेक करेगी, यहाँ पर आप इस पोजीशन को लीजिएगा और टारगेट आपको मैंने बता दी है। अब गाइस टारगेट जो सौ रुपये का मैं आपको दे रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है वो मंथली में आ जाए, एक महीने के अंदर मार्च मई में ही आ जाए। आपको मिनिमम मैं पाँच परसेंट का टारगेट आपको लेकर चलना है। पाँच परसेंट के बाद आप अपनी किस तरीके से profit बुकिंग करते हैं वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। सो गाइस इसी के साथ मैं अब अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ता हूँ और नेक्स्ट स्टॉक है गाइस भारती एयरटेल। तो गाइस भारती एयरटेल की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक ट्रेंड लाइन बना रखी है। ट्रेंड लाइन यानी कि एक मल्टीपल सपोर्ट्स को यहाँ पर ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन बनाई है और ये अपनी हायर हाइज बना रही है। अब गाइस इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर क्या पैटर्न बना है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए एक पैटर्न बनता है। देखिएगा इस पहले स्टॉक पे जो पैटर्न बना था, यहाँ पहले स्टॉक पे बना था कप एंड हैंडल पैटर्न। यहाँ पर जो पैटर्न बना था यहाँ पर पैटर्न बना हुआ था, हमने देखा था सेकंड स्टॉक पे भारत फोर्ज पे, जो वो पैटर्न का नाम था गाइज आप पता होगा हेड एंड शोल्डर पैटर्न। अब जो यहाँ पर पैटर्न बना है गाइज, यहाँ पर जो पैटर्न बना है वो पैटर्न का नाम है पीनेंट पैटर्न। जी गाइज इस पैटर्न को हम पीनेंट पैटर्न कहते हैं और हमें जो पैटर्न है ये कंटिन्यूएशन पैटर्न होता है, यानी कि बुलिश टाइप में हम एक पैटर्न लेकर चलते हैं। जी गाइस ये पैटर्न है। अब मैं इसे थोड़ा जूम कर देता हूँ जो आपको फिर देखने में आसानी हो जाए। ये देखिए गाइस, एक सेकेंड, ये देखिए। तो गाइस ये पैटर्न बना हुआ है और ये पैटर्न होता है कंटिन्यूएशन पैटर्न और जिसे हम कहते हैं पीनट पैटर्न। ये कुछ ऐसा बनता है, आपको मैं दिखा देता हूँ। आपको जैसे guys flag and pole pattern तो पता होगा। फ्लैग एंड पोल क्या होता है, ये पोल है, ये फ्लैग होता है एफ तरीके का, या फिर फ्लैग ऐसे भी बन जाता है ऐसे वाला। अब गाइस पीनेंट क्या होता है, आप देखते हैं कि ये पैरेलल होता है। जो ये हम फ्लैग देखते हैं ना, ये फ्लैग जो होती है, जो ट्रेंड लाइंस होती हैं, ये पैरेलल होती है। अब पीनेंट में क्या होता है, पीनेंट में हम देखते हैं एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल टाइप का पैटर्न बनता है जिसमें आगे की जो इसकी पीक होती है वो बंद हो जाती है। ये देख रहे हैं यहाँ पे, आप देख रहे हैं यहाँ पर ये वाइड था और फिर आप देख रहे हैं हल्के हल्के करते नैरो हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाइड था, करते करते नैरो हो गया। अब गाइज ये या फिर यहाँ पर नीचे तोड़ेगा या फिर ये ऊपर की तरफ तोड़ेगा। अब गाइस अगर हम देखते हैं कि जो पोल है, पोल नीचे से ऊपर आ रहा है और ऐसे पीनट पैटर्न बना रहा है, तो ज्यादातर हम देखते हैं कि ब्रेकआउट भी ऊपर की तरफ होता है और जो इसका टारगेट होता है वो गाइस इतना पोर्शन का टारगेट होता है। तो ये हमारा टारगेट होता है। अब आप देख रहे हैं इसमें क्या पोर्शन निकल के आ रहा है, इसमें ये पोर्शन निकल के आ रहा है, यानी कि जो ये डिफ, ये जो रे, इतना जो प्राइस निकल के आ रहा है एग्जैक्ट इतना टारगेट हम अपना यहाँ पर फाइंड करके चल सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं चार्ट की तरफ और स्टडी करते हैं कि किस तरीके से क्या बनते हुए दिख रहा है। तो गाइस अब आप देख सकते हैं कि अगर मैं इसके पैटर्न को फाइंड करने की कोशिश करता हूँ तो ये जो रेंज निकल के आ रही है, अगर हम इस रेंज की बात करते हैं तो ये 480 का लेवल है और जो इसका बॉटम है वो बॉटम है अराउंड 410 का लेवल। तो यानी कि 70 पॉइंट तक की रैली इस पर्टिकुलर भारत एयरटेल के अंदर हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ से 70 रुपए की रैली देखता हूँ जो कि अराउंड फोर फाइव हंड्रेड का लेवल है, तो 500 से ऊपर अगर मैं एक्सपेक्ट लेकर चलता हूँ तो 570 का निकल के आ रहा है। अब आप ये देखिएगा इस ये लेवल है, इस लेवल पे जब मैं अपनी बाय पोजीशन बना रहा हूँ तो ये मेरा है, ये देख सकते हैं मैं अपना टारगेट ये रखूँगा और स्टॉप लॉस मेरा ये हो। अब गाइज आपको क्या करना है, अब आपका टारगेट है अराउंड 70 पॉइंट्स का जो कि अराउंड निकल के आ रहा है 15% का। स्टॉप लॉस आपका 16 रुपए का, यानी कि यहाँ ब्रेकआउट देता है तो इसके नीचे हम कुछ पॉइंट्स नीचे एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर लेते हैं, हम 4% का ले लेते हैं। तो यानी कि ये बता रहा है कि टारगेट तो हमारा 70 रुपए है जो कि अराउंड 15% का है और स्टॉप लॉस हमारा है 20 रुपए का जो 4% का है। तो अब आप देख सकते हैं गाइस कितना बढ़िया आपको रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ। अब जरूरी थोड़ी ना, अगर गाइस आप लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, अगर आप स्विंग trade लेना भी चाहते हैं तो मैं आपसे सलाह दूंगा आप इसे रोल ओवर कर लीजिएगा अगर आपको ये profit दे रहा होगा। अगर आप पूरे 70 टारगेट के लिए बैठना चाहते हैं तो आप मई में क्या, आप जून तक इसे होल्ड कर सकते हैं। मैं आपसे तो मई के लिए आईडी बना रहा हूँ, आप तो जून तक भी होल्ड कर सकते हैं, वो आप लोगों को डिपेंड है। तो गाइस आपको मैंने 2-3 स्टॉक बता दिए। पहला स्टॉक था गाइस गेल, दूसरा स्टॉक था गाइस भारत फोर्ज एंड तीसरा स्टॉक था एयरटेल। ये आपको मैंने तीन Stocks बता दिए गाइस, तीनों को आप डिप पे बाय कर सकते हैं, रेंज मैंने आपको दे दी है। इसकी अगर मैं रेंज की बात करूं तो गाइस एक सेकेंड, हाँ गाइस, तो इसने जो क्लोजिंग दी है, जो इसकी क्लोजिंग है वो अराउंड है 515 के आसपास। मैं आपसे सलाह दूंगा ये आपको थोड़ा सा नीचे मिलता है तो आपके लिए मैं एक रेंज निकाल देता हूं। वो रेंज निकल के आती है गाइस 495 टू 505। ये दस रुपए के रेंज के अंदर आपको मिलता है, तो आप इसमें बाय पोजीशन बना सकते हैं और आप इसमें फिर अपने मन बचाए टाइम तक के लिए होल्ड कर सकते हैं। सो गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो पे आपको बहुत नॉलेज मिली होगी। ये पैटर्न्स के बारे में मैंने आपको जो सिखाया, आप उसे गूगल में जाके सर्च करिए, उसके बारे में स्टडी करिए और गाइस आप डेफिनेटली intraday में या स्विंग trade में अच्छा खासा पैसा कमाएंगे। और मेरी वीडियोस अपलोड होने वाली है इस तीन दिन के अंदर, फ्राइडे सैटरडे संडे के अंदर, जिसमें मैं निफ्टी के बारे में बताऊंगा कि मई में किस तरीके से निफ्टी में आप पोजीशन लेनी है। और गाइस दो Stocks मैं आप लोगों के लिए और लेकर आ रहा हूं, जिसमें मैं आप सबसे पहले बात करूंगा टाटा मोटर्स के बारे में। बहुत बढ़िया अच्छे तरीके से आपको पूरी फुल एनालिसिस वीडियो होगी जो technical चार्ट्स पे आपको टाटा मोटर्स के बारे में बेस्ट बाय रेंज बताएगी। और गाइस अभी भी टाइम नहीं निकला, जो 20% की रैली दे चुका है टाटा मोटर्स, अभी भी आप इसमें बाय बना सकते हैं और आपको मल्टीपल रिटर्न्स टाटा मोटर्स दे सकती है। उसी के साथ गाइस एसबीआई भी है, बहुत Stocks है गाइस, मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूंगा। तो शेयर करने के लिए आप गाइस मेरे चैनल को गाइस सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करेंगे, ये देखिए गाइस यहाँ पर इस जगह पे आपको यहाँ पर सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा होगा, उसे क्लिक कर दीजिएगा, या फिर आप जब बाहर जाएंगे तो सब्सक्राइब को क्लिक करने के बाद जो कि रेड कलर का आइकन होगा, उसके बाद जब आप क्लिक करेंगे तो आपको एक बेल का नोटिफिकेशन दिखेगा, एक बेल का सिंबल दिखेगा, उसे भी क्लिक कर देंगे तो जब भी मेरी वीडियो अपलोड होगी तो सबसे पहले आप लोगों को वहां पर प्रोवाइड हो जाएगी। ठीक है गाइस, और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और आपको कुछ समझ आया नहीं आया, और आप लोग मेरे साथ क्या चाहते हैं कि मैं आप लोगों के लिए कौन सा और एक्स्ट्रा वीडियोस बनाऊं जो कि आपको नॉलेज प्रोवाइड कराए। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको ये पर्टिकुलर जो मैंने आपको पैटर्न सिखाए हैं, जो अभी इसमें आपको मैंने थोड़ा बहुत ही बताया है, अगर आप चाहते हैं मैंने इसे डीपली समझाऊं इन तीन पैटर्न्स के बारे में, तो गाइस कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए जिसमें सबसे ज़्यादा लाइक होंगे पैटर्न पे। कमेंट के अंदर जो भी पर्टिकुलर पैटर्न पे सबसे ज़्यादा लाइक होंगे मैं उस पर एक वीडियो डेडिकेटेड बना दूंगा इसी वीकडेज के अंदर अंदर, वीकेंड के अंदर अंदर। तो गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। Shivansh Bhasin साइनिंग ऑफ।